नमस्कार, स्वागत है आप सभी का NBSC news में। मैं मानसी माथुर। आइए नजर डालते हैं आज की एक विशेष खबर पर। Rajasthan में इस दफा एक बार फिर कांग्रेस की सरकार या बदलाव होगा, फैसला 3 दिसंबर को आना है। दोनों बड़े दल यानी कांग्रेस और भाजपा अपनी अपनी जीत के दावे कर रहे हैं। जनता के बीच मौजूदा सीएम अशोक gahlot अपने कार्यकाल की कामयाबियों का बखान कर रहे हैं, तो वहीं बीजेपी जनता को ये समझाने की कोशिश कर रही है कि पिछले 5 वर्षों में gahlot सरकार हर मोर्चे पर नाकाम रही है। इन सब के बीच दोनों दल उम्मीदवारों की एक लिस्ट जारी करने वाले हैं। कांग्रेस के नेताओं का कहना है कि ये चुनाव उन लोगों को संदेश देने वाला है जो नफरत की राजनीति करते हैं। ये चुनाव उन लोगों के खिलाफ संदेश है जिनके लिए बड़े बड़े औद्योगिक घरानों की हित मायने रखते हैं। इन आरोपों का जवाब देते हुए बीजेपी के नेता कहते हैं कि पिछले 5 वर्षों में कांग्रेस की सरकार ने लोगों के अरमानों पर पानी फेर दिया है। कांग्रेस के पास अपनी कामयाबी बताने के लिए कुछ भी नहीं है, लिहाजा वे इस तरह के आरोप लगा रहे हैं। इन सबके बीच sachin pilot आज सुबह 11:30 बजे पर्चा दाखिल करेंगे। टोंक से कांग्रेस प्रत्याशी के रूप में नामांकन दाखिल करेंगे। उससे पहले वो महादेव मंदिर रोड से शो भी निकालेंगे। पिछली बार भी इसी मंदिर से pilot का रोड शो निकला था। sachin pilot ने कहा कि उन्हें उम्मीद है कि एक बार फिर Rajasthan की जनता कांग्रेस को सरकार बनने का मौका देगी। खैर, चुनावी समर में कांग्रेस और बीजेपी के रणबांकुरे एक दूसरे के खिलाफ शब्दों के जरिए वार कर रहे हैं। अब देखना यह है कि किसकी सरकार बनेगी और किसकी उजड़ेगी। अधिक जानकारी व खबरों के लिए देखते रहिए NBSC news. नमस्कार।